22 जुलाई से मुजफवर नगर में कावर यात्रा की शुरुवात होगी यात्रा के दौरान रास्ते में आने वाली दुकानों को लेकर प्रिशासन ने पहचान बताने के आदेश दिये हैं और जिसके बाद ठेले, दुकानों और रेस्टोरेंट पर नाम के होडिंग्स लगाए गए हैं और इसे लेकर सियासत भी अब लगातार जा रही है रिपोर्ट देखिए मुजफवर नगर में प्रिशासन का फर्मान दुकानों पर नाम हिंदू या मुसल्मान कावड यात्रा पर बताना पड़ेगा नाम फेलों पर लिखे गए नाम छिड़ा सियासी घमासान खान की स्टॉल एंड कनफैक्शनरी आरिफ फल निसार फल ये ना मुजफवर नगर की उन दुकानों पर लिखे हैं जहां से 22 जुलाई को कावड यात्रा गुजरेगी मुजफवर नगर प्रशासन ने आदेश जारी किया है साथ ही कहा है कि कावड यात्रा में जिस भी समुदाय के लोगों की दुकाने होंगी उन्हें अपनी पहचान के लिए दुकान पर नाम लिखना होगा इसके बाद दुकानों पर नाम लिख लिया क्या हमारे जन्पद में लगभग 240 किलो मेटर का कावड मार्ग है इसमें जितने भी खान पान के दुकाने हैं चाहे वो होटल डाबे ठेले जहां से भी कावड ये अपने खाद सामगरी खरी सकते हैं उन सब को ये निर्देशित किया गया है कि अपने प्रोप्राइटर के या काम करने वालों के नाम जरूर डिस्प्ले करें ये इसलिए जरूरी है ताकि कि किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन किसी भी कावड ये के अंदर ना रहे और प्रशासन के इस आदेश के बाद खेलों, दुकानों और रेस्टोरेंट पर लोगों ने अपने अपने नाम की होडिंग तो लगा लेकिन इस मामले में सियासत भी तेज हो गई है समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष अखलेश यादव ने एक्स पर पोस्ट किया और लिखा की और जिसका नाम गुड़ू, मुन्ना, छोटू या फत्ते है उसके नाम से क्या पता चलेगा मानिनिया न्यायले स्वता संग्यान ले और ऐसे प्रशासन के पीछे के शासन तक की मनशा की जाच करवा कर उचित दंडात्मक का रिवाई करे ऐसे आदेश सामाजिक अपराद है जो सौहार्द के शांती फूर वातवरण को बिगारना चाहते है दरसल मुजफर नगर के मिनाक्षी चौक पर बड़ी तादाद में नॉनवेज होटर है जहाँ शहर भर से लोग खाना खाने आते है इसी जगे से कावड यात्रा भी गुज़रती है इसी के मत्यन नजर होटल संचालको को भी पुलिस ने अपने नाम को सार्वजनिक करने का आदेश दिया था होटल संचालको का पहना है कि जैसे ही कावड यात्रा गुजरेगी वहाँ उस टाइम पर पोटल बंद करतेंगे फिलाल सभी ने अपने अपने नाम की होडिंग लगा दी है बीरो रिपोर्ट भारत 24